नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल में। आज के इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे छत्तीसगढ़ करंट अफेयर की एक से पंद्रह मई तक का, जिसमें हम कुछ निम्न मुख्य बिंदुओं के बारे में चर्चा करेंगे और साथ ही और भी कुछ टॉपिक इसमें इंक्लूड हैं। चलिए शुरू करते हैं। राजीव गांधी किसान न्याय योजना। इस योजना के तहत कृषि आदान सहायता के लिए वर्ष 2019 में जो पंजीकृत और उपार्जित रकबे के आधार पर धान, मक्का और गन्ना फसल के लिए दस हजार रुपये की अनुदान की राशि सीधे किसानों के खातों में जमा होगी। इसके लिए राज्य सरकार ने इक्यावन सौ करोड़ रुपए का प्रावधान किया है। इस योजना के तहत प्रदेश के अट्ठारह लाख पचहत्तर हजार किसानों को लाभ मिलेगा। तो ये है राजीव गांधी किसान न्याय योजना जो छत्तीसगढ़ के किसानों के लिए है और इसमें कृषि आदान यानी कृषि इनपुट, एग्रीकल्चरल इनपुट्स के सहायता के लिए दस हजार रुपये की अनुदान की राशि जो है किसानों के खातों में जमा होगी। अब नेक्स्ट हम देखते हैं यहाँ से कि केंद्र सरकार ने मनरेगा योजना को कृषि कार्य से जोड़ने का आग्रह किया है, ठीक है। तो जो भी कृषि कार्य होगा उसको जोड़ने के लिए राज्य सरकार ने केंद्र सरकार से इस चीज़ को आग्रह किया है। नेक्स्ट हमारा है कोरोना संक्रमण से बचाव के लिए वर्तमान में प्रदेश में 1200 लोगों की प्रतिदिन जो है जांच हो रही है और अन्य राज्यों से लौटने वाले जो मजदूर हैं उनके लिए गांव में करीब 16,500 क्वारंटाइन क्वारंटाइन सेंटर जो है बनाए गए हैं और जो सीमावर्ती क्षेत्र हैं वहां पर 623 क्वारंटाइन सेंटर बनाए गए हैं। नेक्स्ट है हमारा शासकीय सेवकों और उनके आश्रित जो परिजन हैं उनके इलाज के लिए राज्य सरकार ने छत्तीसगढ़ के 88 और राज्य के बाहर उनचास ऐसे हॉस्पिटलों को मान्यता दी है, ठीक है। नेक्स्ट है प्रदेश के एपीएल परिवारों को सार्वजनिक वितरण प्रणाली के तहत आयोडीन युक्त नमक वितरित करने का निर्णय लिया गया है और इसके तहत एपीएल राशन कार्ड पर दस रुपये प्रति किलो की दर से अधिकतम दो किलो जो है नमक प्रति राशन कार्ड प्रति माह एक जून से जो है प्रदान किया जाएगा। राज्य सरकार के द्वारा जमीनों की खरीदी बिक्री की जो शासकीय गाइडलाइन की जो दर है उसमें तीस प्रतिशत की छूट दी जा रही थी, जिसको पहले तीस जून तक के देना था, लेकिन अब उसे पूरे वर्ष के लिए जो है इसको छूट को लागू कर दिया गया है। नेक्स्ट है हमारा मोर जमीन मोर मकान योजना के तहत चालीस हजार अतिरिक्त आवास बनाए जाने की स्वीकृति दी गई है और इसके साथ ही जो मोर आवास मोर चिन्हारी योजना है उसके तहत जो गरीब किराएदार हैं उनको भी समाहित करते हुए उनको न्यूनतम दर पर आवास उपलब्ध कराया जाएगा। तो ये सारी चीज़ें मंत्रिमंडल के निर्णय हैं, छत्तीसगढ़ मंत्रिमंडल के, ठीक है।
सार्वजनिक वितरण प्रणाली के तहत हितग्राहियों को एक माह से अधिक का राशन वितरण जो है एक साथ करने का निर्णय लिया गया है। मतलब एक से अधिक माह का जो राशन है वो अब जो है ले सकते हैं, ऐसा निर्णय किया गया है। औद्योगिक नीति के तहत राज्य में एथेनॉल उत्पादन इकाइयों की स्थापना के लिए विशेष प्रोत्साहन पैकेज का अनुमोदन भी किया गया है। उत्कृष्ट हिंदी और अंग्रेजी माध्यम के शालाओं का संचालन पंजीकृत सोसाइटी के माध्यम से करने का निर्णय लिया गया है और इसके तहत राज्य में करीब 40 उत्कृष्ट शालाएं शुरू की जाएंगी और इसके अलावा विकास खंड मुख्यालयों में ग्यारहवीं और बारहवीं की पढ़ाई के साथ विद्यार्थियों के लिए आईटीआई का पाठ्यक्रम भी शुरू किए जाने का निर्णय लिया गया है। राज्य सरकार ने यह भी निर्णय लिया है कि कोरोना महामारी के मद्देनजर प्रदेश में देसी और विदेशी मदिरा पर जो है विशेष कोरोना शुल्क लगाया जाएगा। देसी मदिरा पर दस रुपये प्रति बोतल और सभी प्रकार की विदेशी मदिरा की जो फुटकर बिक्री है उस पर दस प्रतिशत का जो है टैक्स यहाँ पर लगेगा। छत्तीसगढ़ माध्यमिक शिक्षा मंडल ने लॉकडाउन के मद्देनजर दसवीं और बारहवीं कक्षा की बची हुई परीक्षाएं नहीं करने का निर्णय लिया गया है। छात्रों को अब उनके विषयों के अंक आंतरिक मूल्य मूल्यांकन के आधार पर दिए जाएंगे। नेक्स्ट है हमारा राज्य सरकार की खर्च पे कटौती। राज्य सरकार ने कोरोना संक्रमण और सामान्य आर्थिक मंदी से राजस्व की प्राप्ति में जो कमी है उसको देखते हुए सरकारी व्यय की सीमा को कम कर दिया है। अब सभी विभाग जारी बजट को पूरे साल में 100 प्रतिशत की जगह 70 प्रतिशत ही बजट का खर्च कर पाएंगे। इसके अलावा विभागों को वित्तीय वर्ष 2020-21 के जो आवंटित जो बजट है उसको साल की चार तिमाहियों में खर्च करने के पूर्व निर्धारित सीमा में भी इसमें संशोधन किया गया है और इस संबंध में परिपत्र भी जारी कर दिया गया है। नेक्स्ट है हमारा राशन कार्ड और आधार लिंकिंग। केंद्र सरकार ने सभी राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों के सभी राशन कार्डधारियों को आधार नंबर से जोड़ने की जो समय सीमा है उसको 30 सितंबर तक के बढ़ा दिया गया है। और इसमें ये स्पष्ट किया गया है कि केवल आधार नंबर लिंक नहीं होने पर किसी भी वास्तविक जो लाभार्थी है उसको अनाज लेने से मना नहीं किया जाएगा और ना ही राशन कार्ड से उसका नाम हटाया जाएगा और ना ही उसका राशन कार्ड रद्द किया जाएगा। नेक्स्ट है हमारा भिलाई इस्पात संयंत्र के तीसरी तिमाही के अंतिम महीनों में कंपनी के द्वारा जो है 36 प्रतिशत और सैंतालीस प्रतिशत की जो बिक्री है उसमें वृद्धि हुई है। तो ये जो है सेल के जो चेयरमैन हैं अनिल कुमार चौधरी ने भिलाई इस्पात संयंत्र के वरिष्ठ अधिकारियों को वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से इस चीज़ को संबोधित किया। उन्होंने कहा कि जो तीसरी तिमाही के अंतिम महीने हैं उसमें कंपनी के द्वारा बिक्री में 36 और सैंतालीस प्रतिशत की वृद्धि दर्ज की है।
जनवरी 2020 में बिक्री 26% की वृद्धि हुई है और उन्होंने कहा कि वित्त वर्ष 2019-20 में बेहतर परिणाम की उम्मीद थी, लेकिन कोरोना संक्रमण के कारण जो है पीछे रहने के बावजूद सेल भिलाई ने यूटीएस 90 रेल्स के 12 लाख टन से भी अधिक रिकॉर्ड उत्पादन के साथ वित्त वर्ष का समापन किया। मुख्यमंत्री अधोसंरचना उन्नयन योजना। मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने शिक्षा, स्वास्थ्य और आवागमन से संबंधित जो संरचना है उनके रखरखाव और उन्नयन के लिए मुख्यमंत्री अधोसंरचना उन्नयन योजना या कार्यक्रम प्रारंभ करने का निर्देश मुख्य सचिव को दिया है। ये योजना क्या है? इस योजना का संचालन प्राधिकरणों के तहत किया जाएगा। इसके लिए जो वित्त का प्रावधान है वो कहाँ से होगा, ये हम जानेंगे। श्री बघेल ने कहा कि वर्तमान आर्थिक कठिनाइयों को देखते हुए योजना के क्रियान्वयन के लिए आबकारी कर में वृद्धि करने और इससे प्राप्त अतिरिक्त राशि का उपयोग शिक्षा, स्वास्थ्य और आवागमन से संबंधित संरचनाओं के रख रखाव में किया जाएगा। तो ये वही चीज़ है, इसका जो मूल जो सोर्स है वो आबकारी कर में वृद्धि करने से आएगा। कोरोना से संबंधित जो ई पास है उसके बारे में करंट अफेयर है। राज्य सरकार ने लॉकडाउन में फंसे लोगों के लिए अंतर्राज्यीय आवागमन की अनुमति देने के लिए ई पास एप्लीकेशन और वेबसाइट लॉन्च की है। अनुमति प्राप्त करने के इच्छुक व्यक्ति ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। आवेदकों को उनकी आपात स्थिति, चिकित्सा संबंधी इलाज, परिवार में किसी सदस्य के निधन जैसी परिसंपत्तियों पर अनुमति देने पर जो है विचार किया जाएगा। मतलब ऐसी परिस्थिति जब चिकित्सा या आपात या किसी के निधन जैसी परिस्थिति होगी तब वो विचार किया जाएगा। ऑनलाइन आवेदन करते समय आवेदकों को व्यक्तिगत विवरण, यात्रा यात्रा के संबंध में विस्तृत जानकारी जिसमें वाहन नंबर और यात्रा का विवरण, ये सब चीज़ देना पड़ेगा। सिरपुर हेरिटेज सिटी बनाया जाएगा। तो महासमुंद जिले का जो सिरपुर है उसको हेरिटेज सिटी बनाने की योजना है। इसे अंतर्राष्ट्रीय मानक के रूप में पर्यटन स्थल के रूप में विकसित करने के लिए छप्पन करोड़ रुपए का मास्टर प्लान तैयार किया गया है। महासमुंद के विधायक विनोद चंद्राकर ने बताया है कि सिरपुर के विकास के लिए राज्य सरकार ने विशेष क्षेत्र प्राधिकरण का गठन किया है और इसके माध्यम से सिरपुर और आसपास आसपास के जो क्षेत्र हैं उनको पुरातात्विक और पर्यटन की दृष्टि से विकसित किया जाएगा। और इस मौके पर श्री मंडल ने कहा कि आने वाले दिनों में सिरपुर को हेरिटेज सिटी बनाए जाने का काम शुरू कर दिया जाएगा। नेक्स्ट है मुख्यमंत्री जी ने जो प्रधानमंत्री को पत्र लिखा है उसके बारे में। मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को पत्र लिखकर कहा है कि छत्तीसगढ़ को आगामी तीन महीने में तीस हजार करोड़ की रुपए की जो पैकेज है उसको शीघ्र ही उपलब्ध कराया जाए और ऐसा उन्होंने अनुरोध किया है। मुख्यमंत्री ने कहा है कि यदि आर्थिक पैकेज जो है नहीं स्वीकृत किया जाता है तो आर्थिक संकट के कारण राज्य के सामान्य कामकाज जो है उनका संचालन संभव नहीं हो पाएगा। मुख्यमंत्री ने अपने पत्र में यह भी कहा है कि राज्य की अर्थव्यवस्था को पुनः पटरी पर लाने के लिए सबसे पहले इसमें का दस हज़ार करोड़ रुपए की तत्काल आवश्यकता है, ठीक। तो ये है। अब नेक्स्ट हमारा है वनोपज खरीद खरीदी का। सरकार ने राज्य राज्य सरकार ने वनवासियों के हितों को ध्यान में रखते हुए जो समर्थन मूल्य पर जो है पहले तेईस हो रहे थे, अब 25 लघु वनोपजों की खरीदी जो है करने का निर्णय लिया गया है। राज्य में पहले सबसे शुरुआत में मात्र सात लघु वनोपजों की समर्थन मूल्य पर जो है खरीदी की जाती थी, अब इसकी संख्या 25 कर दी गई है और इन लघु वनोपजों में अब गिलोय और भेलवा को भी शामिल किया गया है। वनोपज संग्राहकों को समर्थन मूल्य के अलावा अतिरिक्त प्रोत्साहन राशि भी दी जाती है, ठीक है। तो जानते हैं कि कौन-कौन से लघु वनोपज हैं जिनकी खरीदी की जाती है। तो इमली बीज सहित पुआड़, महुआ फूल सूखा, बहेड़ा, हर्रा, कालमेघ, धवई फूल, नागरमोथा, इमली फूल, करंज बीजा, शहद, बेलगुदा, आंवला, रंगीनी लाख, कुसमी लाख, फूल झाड़ू, चिरौंजी, गुठली, कुल्लू गोंद, महुआ बीज, कौच बीज, जामुन बीज, बाय बडिंग और साल बीजा। ये सारी चीज़ें जो है बाईस हैं और इनका खरीदी होता था तेईस का, और इसके बाद ये दो बढ़ गए तो अब पच्चीस हो गया, ठीक है। और एक और चीज़ वनोपज से रिलेटेड करंट अफेयर है। छत्तीसगढ़ ने देश भर में जो लघु वनोपज की खरीदी हुई है उसमें टॉप किया है, ठीक है। सर्वाधिक मूल्य की लघु वनोपज खरीदी यहाँ पर हुई है और देश में कुल जो खरीदी हुई है 18.67 करोड़ की खरीदी हुई है, जिसमें 18.63 करोड़ की अकेले छत्तीसगढ़ ने इसकी खरीदी की है। तो ये था कुछ लघु वनोपज से। अब हाई कोर्ट का जो अवकाश है उसमें बदलाव हुआ है। छत्तीसगढ़ जो उच्च न्यायालय है उसने 18 मई से लेकर के 12 जून तक के पूर्व में जो ग्रीष्मकालीन अवकाश घोषित किया था उसको स्थगित कर दिया है। अब इस दौरान भी आम दिनों की तरह उच्च न्यायालय में जो है छत्तीसगढ़ के सभी जिला न्यायालयों में भी कामकाज जारी रहेगा। गौरतलब है कि उच्च न्यायालय द्वारा प्रत्येक वर्ष ग्रीष्मकालीन अवकाश घोषित किया जाता है और इस ग्रीष्मकालीन अवकाश में आपराधिक मामलों को छोड़कर अन्य सिविल मामलों की सुनवाई स्थगित रहती है, ठीक है। लेकिन अब जो है सभी मामले सुने जाएंगे। बलरामपुर जो जिला है वहाँ पर महिला रोजगार से संबंधित करंट अफेयर है। बलरामपुर जिले में वन विभाग की पहल पर ग्रामीण महिलाओं को उनके गांवों में ही रोजगार देने की व्यवस्था की गई है। जिले के रघुनाथ नगर वन परिक्षेत्र में लॉकडाउन के दौरान ग्रामीण जो महिलाएं हैं सम, जो समूह बना करके इन लोग मुनगे की पत्ती इकट्ठा करती हैं और उनको सुखा करके उनका पाउडर तैयार करती हैं। और इस समूह की सदस्य राजवंती ने बताया है कि इससे लॉकडाउन के दौरान उनके आय का एक जरिया मिला है। महिलाओं के द्वारा तैयार मुनगे के इस चूर्ण को छत्तीसगढ़ के बड़े शहरों में बेचने की योजना वन विभाग के द्वारा बनाया जा रहा है। और गौरतलब है कि मुनगे के इस चूर्ण को स्वास्थ्य के लिए काफ़ी लाभदायक माना जाता है और इसकी आपूर्ति आंगनबाड़ी केंद्रों में भी की जाती है।
अब हम कोरोना से संबंधित मनरेगा का जो करंट अफेयर है वो देखते हैं कि राज्य में किस प्रकार इसकी स्थिति है। राज्य में महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी योजना मनरेगा के तहत मजदूरी का कार्य मिलने से लॉकडाउन के बावजूद भी ग्रामीण क्षेत्रों में अर्थव्यवस्था की स्थिति काफ़ी बेहतर बताई जा रही है। आधिकारिक जानकारी के अनुसार लॉकडाउन के बाद भी केवल अप्रैल महीने में ही नए और जो पुराने विकास कार्य हैं, इनके तहत ग्रामीणों को 548 कर, करोड़ रुपए से अधिक की जो मजदूरी है उसका भुगतान किया जा चुका है। साथ ही सरकार की ओर से सामग्री मद में भुगतान के लिए 210 करोड़ रुपए भी जारी किए जा चुके हैं। वहीं 50 दिनों के जो अतिरिक्त रोजगार जो राज्य के द्वारा प्रोवाइड किया जाता है उसके लिए करीब 70 करोड़ रुपए की राशि भी जल्द जारी कर दी जाएगी। पंचायत और ग्रामीण विकास विभाग के जो प्रमुख सचिव हैं गौरव द्विवेदी, इन्होंने बताया कि राज्य की मनरेगा इकाई और ग्राम पंचायतों ने मिशन मोड पर काम करते हुए अप्रैल महीने में ही करीब एक करोड़ तेईस लाख मानव दिवस का जो है रोजगार दिवस का सृजन किया है। इस दौरान अधिकारियों द्वारा कार्यस्थलों का सतत निरीक्षण भी किया जा रहा है। नेक्स्ट है बिहान योजना से संबंधित करंट अफेयर। जगदलपुर जिले में राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन, जिसको बिहान नाम दिया है छत्तीसगढ़ में, कि महिलाओं ने लॉकडाउन के दौरान सशक्तिकरण की मिसाल पेश की है। इन महिलाओं ने अपने मेहनत और लगन से बड़ी संख्या में फेस मास्क को बनाया है और न केवल बनाया है और लोगों को कोरोना से संक्रमण से बचाने में मदद की है, बल्कि इसके जरिए इन्होंने तीन लाख रुपए की आमदनी भी अर्जित करके खुद को आर्थिक रूप से सशक्त बनाया है। जिले में कोरोना वायरस से बचाव के लिए बड़ी संख्या में मास्क की जरूरत थी और इसे देखते हुए जिला प्रशासन की ओर से बिहान के तहत बने महिला समूहों को मास्क बनाने का काम सौंपा। जिले में 41 समूहों की 100 से अधिक महिलाओं ने अब तक पैंतालीस हजार से अधिक मास्क बना लिए हैं। इतना ही नहीं, बिहान की महिलाएं ग्रामीण क्षेत्रों में बैंक सखी की भूमिका भी निभा रही हैं। इन महिलाओं ने 1100 से अधिक बैंक ग्राहकों के साथ करीब साढ़े पंद्रह लाख रुपए का लेन देन भी किया है। ठीक है, तो ये था। नेक्स्ट है हमारा जो निजी स्कूल है उस पर जो है फीस जो है उसके लिए अधिनियम बनाया जाएगा। तो प्रदेश में अशासकीय और निजी स्कूलों के लिए छत्तीसगढ़ फीस अधिनियम विनिमय विनियम विनियमन अधिनियम का प्रारूप तय करने में अब आम लोगों की मदद ली जाएगी, जो पेरेंट्स हैं उनकी, और इसके लिए इच्छुक लोग 15 मई यानी कि आज तक स्कूल शिक्षा विभाग की वेबसाइट पर अपने सुझाव भेज सकते हैं। अधिनियम का प्रारूप बनाने के संबंध में स्कूल शिक्षा मंत्री डॉक्टर प्रेम साय सिंह की अध्यक्षता में मंत्री परिषद के उप समिति की बैठक हुई है और इस बैठक में आम लोगों से सुझाव के लिए लोक शिक्षण संस्था संचालनालय के उप संचालक ए के बंजारा को नोडल अधिकारी बनाया गया है। गौरतलब है कि राज्य में निजी स्कूलों की फीस विनियमन की विभिन्न पहलुओं पर विचार करके अनुशंसा करने के लिए स्कूल शिक्षा मंत्री की अध्यक्षता में तीन सदस्यीय मंत्री परिषद उप समिति बनी है। ठीक, तो ये था आज का करंट अफेयर जो एक से पंद्रह मई तक हमने डिस्कस कर लिया। साथ ही आपको बताना चाहूँगा, अगर आप घर बैठे पीएससी की तैयारी करना चाहते हैं या कोई भी अदर एग्जाम की जो छत्तीसगढ़ में होता है, तो उसके लिए आप हमारे एंड्रॉयड ऐप को ज़रूर डाउनलोड करें। दस हज़ार से ज़्यादा लोगों ने इसको डाउनलोड कर चुके हैं। तो इसमें हमारे सारे प्रीमियम क्लासेस हैं, साथ ही मेरे इस वीडियो का PDF भी आपको यहाँ मिल जाएगा और Free Study मटेरियल भी आपको यहाँ पर मिल जाएगा। वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद। यदि अच्छा लगे तो लाइक और शेयर करें। Thank you.